अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Syedah and welcome to my channel. अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें। आज जो पोएम मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ वो है Lotus Eaters by Alfred Lord Tennyson. I know बहुत सारे बच्चे हैं जिनको ये पोएम बहुत ही बोरिंग लगती है और डिफ़िकल्ट लगती है, लेकिन आज मैं इस पोएम को और इस पोएम के बैकग्राउंड को आपको एक बहुत ही आसान सी स्टोरी की फॉर्म में एक्सप्लेन करूँगी। तो आई होप कि आपकी ये पोएम आप बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगी, बल्कि आपकी फेवरेट पोएम हो जाएगी। ठीक है, तो हम टाइम वेस्ट किए बगैर इस पोएम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके बैकग्राउंड की। तो ये ओडिसियस की जर्नी के बारे में है। ओडिसियस कौन था? जैसे कि आप english literature के स्टूडेंट्स हैं तो आपको पता होगा कि he was a famous Greek hero. ठीक है, उसकी जर्नी के बारे में from Troy to his homeland Ithaca. अब वो ट्रॉय क्यों गया हुआ था ओडिसियस? ट्रोजन वॉर के लिए। ट्रोजन वॉर क्यों लड़ी गई थी? वो हेलन को हासिल करने के लिए लड़ी गई थी, जो कि बहुत ही खूबसूरत औरत थी स्पार्टा की। ठीक है, अब ट्रोजन वॉर की बात करें तो ये फिफ्टी इयर्स तक चलती रही थी। अब आप इंटरनेट पर देखें तो डिफरेंट सोर्सेज से आपको डिफरेंट टाइम स्पैन मिलेगा कि ये टेन इयर्स तक चलती रही थी, ट्वेंटी इयर्स तक चलती रही थी, थर्टी इयर्स तक चलती रही थी। ठीक है, लेकिन आपने मेन बात जो याद रखनी है वो ये है कि ट्रोजन वॉर एक ऐसी वॉर थी जो बहुत ही लंबे अरसे तक चलती रही थी। अब ओडिसियस और जो उसके साथी हैं उन्होंने ये वॉर लड़ ली है और अब वो वापस आ रहे हैं अपने घर की तरफ इथाका। अब इस जर्नी के दौरान होता क्या है कि जो ओडिसियस हैं और उसके जो कंपेनियंस हैं, मैरिनर्स हैं, वो गॉड ऑफ विंड को एंग्री कर देते हैं। जब गॉड ऑफ विंड एंग्री होती है तो वो उनको पनिशमेंट देती है and the ship is blown away from the main route. अब इसके रिज़ल्ट में क्या होता है कि ओडिसियस और उसके जो कंपेनियंस हैं, जो मैरिनर्स हैं, वो इतने दिनों तक उसी समंदर पे घूमते रहते हैं किसी लैंड की तलाश में, लेकिन उनको नज़र नहीं आती। अब वो बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं अपने घर को और तकरीबन वो जो उनकी उम्मीद वगैरह वो सब कुछ ख़त्म हो चुकी है कि वो कहीं पे लैंड करेंगे भी या नहीं करेंगे। तो इतने में क्या होता है कि उनको एक आइलैंड नज़र आती है। तो जब इनको ये आइलैंड नज़र आती है तो ओडिसियस कहता है अपने कंपेनियन से, करेज, करेज, और इसी वर्ड से हमारी जो पोइम है वो स्टार्ट हो जाती है। अब ये एक dramatic monologue है, आपको ये याद रखना चाहिए कि ये टर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है whenever you talk about the Victorian poetry. ठीक है, क्योंकि victorian poetry का ये एक डोमिनेंट स्ट्रक्चर था। तो dramatic monologue है तो इसमें कुछ ना कुछ डायलॉग्स तो होंगे ही होंगे। तो यहाँ से जब करेज बोलता है ओडिसियस तो यहाँ से हमारी पोइम स्टार्ट हो जाती है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या होता है। Courage, he said, and pointed toward the land. This mounting wave will roll us shoreward soon. In the afternoon they came unto a land in which it seemed always afternoon.
अब यहाँ पे ओडिसियस अपने कंपेनियंस को उस लैंड की तरफ पॉइंट करते हुए कहता है करेज, कि हिम्मत मत हारो, कि जल्द ही एक वेव आएगी और हमें वो उस लैंड की तरफ ले जाएगी। आगे पोइट बताते हैं कि आफ्टरनून पे वो उस लैंड पे पहुँचे जहाँ पे इट सीम्ड ऑलवेज आफ्टरनून, यानी कि ऐसा लगता था जैसे कि वक्त रुक चुका है, यानी कि टाइमलेसनेस को शो कर रहे हैं पोइट के। ऐसा लग रहा था कि पहले भी आफ्टरनून थी, अभी भी आफ्टरनून है और आगे भी आफ्टरनून ही रहेगी। अब अगर हम राइम स्कीम की बात करें तो बहुत ही म्यूज़िकल सी राइम स्कीम है इस पूरी पोइम में। अब ये देखें, फर्स्ट पे है लैंड, फिर है सून, तो ए एंड बी, फिर है लैंड और आफ्टरनून, तो ए और B, A B A B. First four lines की हमारे पास राइम स्कीम आ, राइम स्कीम आ जाएगी ए बी ए बी। अब नेक्स्ट लाइन्स आए थे हमारे पास, all round the coast the languid air did swoon, breathing like one that hath a weary dream. Full faced above the valley stood the moon, and like a downward smoke the slender stream along the cliff to fall and pause and fall did seem. अब अगर पहले हम राइम स्कीम की बात करें लाइंस की, तो बनती है B C B C and C, तो टोटल हमारी राइम स्कीम हो जाएगी A B A B B C B C and C. अब यहाँ पे पोइट बताते हैं कि एक लैंग्वेज एयर जो थी वो चल रही थी। लैंग्वेज का मतलब होता है स्लीप इंड्यूसिंग, ड्राउजी, स्लीपी, जो आपको जिस जिसकी वजह से आपको आप पे नींद तारी हो जाए, ठीक है, ऐसी एयर चल रही है। उसके बाद वो बताते हैं कि वैली के ऊपर फुल फेसेड मून निकला हुआ है। अब यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्शंस आप चेक करें कि पहले वो बताते हैं कि it seemed always afternoon, afternoon का बताते हैं, और यहाँ पे वो कहते हैं कि वैली के ऊपर फुल फेसेड मून है, ठीक है, ये कॉन्ट्रडिक्शंस आप चेक करें। फिर उसके बाद बताते हैं लाइक अ डाउनवर्ड स्मोक। अब ये नोटिस करें कि स्मोक की डायरेक्शन आपने देखा होगा कि हमेशा अपवर्ड होती है, डाउनवर्ड नहीं होती। और यहाँ पे पोइट ने क्या बोला है कि like a downward smoke and along the cliff to fall and pause and fall did seem. तो जो स्ट्रीम है वो डाउनवर्ड स्मोक की तरह एक्ट कर रही है, उसका जो पानी है कभी ऐसा लगता है गिर रहा है, कभी रुक जाता है, कभी गिर रहा है, कभी रुक जाता है। तो आपने यहाँ पे जो वर्ड है सीम उसको नोटिस करना है, ठीक है। उसके अलावा जितनी भी कॉन्ट्रडिक्शंस आएंगी ना पोइम में, आपने उनको नोटिस करना है। तो ये जो फर्स्ट स्टैंजा है इसमें डिस्क्रिप्शन है उस पूरी लैंड की कि वो लैंड कैसी है। अब सेकंड स्टैंजा की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी डिस्क्रिप्शन है, पोइट कहते हैं कि it is a land of streams और वो डाउनवर्ड स्मोक की तरह आ रही हैं। और ये जो थिनेस्ट लॉन यहाँ पे लिखा हुआ है, थिनेस्ट लॉन का मतलब है ग्रीन सैप्स, यानी कि ग्रास। ग्रास के लिए बोल रहे हैं, पोइट कह रहे हैं कि जो वाटर है वो इतना क्लियर है, ऐसा लगता है जो थिन लॉन का जो वेल है वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ गिर रहा है, ठीक है। इसके बाद जो स्लम्बरस का वर्ड है, स्लम्बरस का वर्ड भी उसका भी सेम मीनिंग है, स्लीपी, ड्राउजी, स्लीप इंड्यूसिंग, जैसे कि हमने ऊपर फर्स्ट स्टैंजा में पढ़ा था लैंग्वेज का, ठीक है, लैंग्वेज का मतलब भी था स्लीपी। तो आपने ये जो वर्ड्स हैं, इनके जो मीनिंग्स हैं, इनको देखना है कि किस तरह की ये डिस्क्रिप्शन पोइट दिखा रहा है, किस तरह का एटमॉस्फेयर क्रिएट कर रहा है पोइट। नेक्स्ट पॉइंट बताता है कि वाइट माउंटेन्स है, सनसेट का इमेज क्रिएट करता है और बताता है कि स्ट्रीम्स की वजह से शावरी ड्रॉप्स हैं। कॉप्स जो है ना वो भी एक किस्म की ग्रास होती है, ठीक है। ये ओल्ड नेम है, इसका न्यू नेम है coppice, C O double P I C E, ठीक है। ये भी एक घास की किस्म है। तो आपने देखा कि फर्स्ट स्टैंजा में हमें सिल्वर कलर नज़र आता है, स्ट्रीम का कलर नज़र आता है, सी से लैंड की तरफ जाने का है, सारा कुछ एक्सप्लेनेशन वहाँ पे दी हुई है। लेकिन सेकंड स्टैंजा में हम देखते हैं कि अब ग्रीन इम्पैक्ट आना शुरू हो गया, ठीक है। सनसेट फ्लश्ड, सनसेट फ्लश्ड का मतलब है कि sun is actually flushing the mountains, ठीक है। यहाँ पे पोइट ने कलर इमेज क्रिएट करने की कोशिश की है कि वैसे तो माउंटेन्स जो हैं कवर्ड हैं स्नो से, लेकिन माउंटेन्स के पीछे क्या है, सन है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो माउंटेन्स हैं वो हमें रेडिश से, ऑरेंजेस से कलर्ड नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट टू स्टेंजेस में आप देखेंगे कि बहुत ही ब्यूटीफुल डिस्क्रिप्शन है लैंड की, उसके अलावा बहुत ही कॉन्ट्रडिक्शंस हमें नज़र आएंगी और हम ये कॉन्ट्रडिक्शन पे पोएम के एंड पे बात करेंगे कि पोइट ने ये कॉन्ट्रडिक्शंस क्यों क्रिएट की हैं। अब हम जाते हैं अपने नेक्स्ट स्टेंजा पे। इस स्टेंजा को स्टार्ट किया पोइट ने चार्म्ड सनसेट से। अब फर्स्ट फर्स्ट स्टेंजा में आपने देखा था कि हमने पोइट ने वर्ड यूज़ किया था लैंग्वेज, ठीक है। सेकंड में स्लम्बरस, अब थर्ड पे चार्म्ड, ठीक है। तीनों आपने वर्ड्स को देखना है कि कैसे, क्या मीनिंग्स हैं इनके और पोइट ने ऐसे वर्ड्स क्यों यूज़ किए हैं। अब चार्म्ड का मतलब ही है इंचेंटेड, लाइक जिस तरह के आप पे कोई स्पेल आ गया हो। तो वो पोइट बता रहा है कि वो जो चार्म्ड सनसेट है वो लिंगर लो अडाउन, अडाउन मतलब डाउनवर्ड्स, ठीक है, in the red west. Red west मतलब कि सूरज जो है वो गरूब हो रहा है, सन जो है वो सेट हो रहा है। कुछ इस तरह की पोइट ने इमेज क्रिएट करने की कोशिश किया है इन लाइंस में। अब इस स्टेंजा में जो मेन इंपॉर्टेंट लाइन है जो आपने नोटिस करनी है वो ये है, a land where all things always seem the same. यानी कि पोइट कह रहा है वो उस लैंड पे आ गए ओडिसियस और उसके कंपेनियंस, ऐसी लैंड पे जहाँ पे तमाम चीज़ें सेम ही लगती थीं। यानी कि पोइट ने बहुत ही खूबसूरती से टाइमलेसनेस को शो किया है, यानी कि टाइम रुका हुआ है, कोई एजिंग प्रोसेस नहीं है। देखिए हमारी जो दुनिया है, जो हमारी जो वर्ल्ड है वो टेम्पोरल है, ठीक है। मतलब कि everything is bound to time, we are ageing, और जितनी भी चीज़ें हैं इस वर्ल्ड में तो वो अपनी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को मीट कर रही हैं, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर टाइम एग्जिस्ट करता है, लेकिन जो पोइट यहाँ पे इमेज क्रिएट कर रहा है लैंड की, यहाँ पे टाइमलेसनेस है। और अगर आप नोट करें टाइमलेसनेस किस जगह पर है, पैराडाइज में। वहाँ पे टाइमलेसनेस है, वहाँ पे कोई भी चीज़ एजिंग प्रोसेस से नहीं गुजरती। तो यहाँ पे जो पोइट ने सीन क्रिएट किया है एक ऐसी लैंड का जो जो जैसे कि हमसे छिन चुकी हो, और पोइट अपनी इमेजिनेशन की पावर से उस लैंड को क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब इस टाइमलेसनेस का, इस पैराडाइज़ का, इस लैंड के साथ क्या कनेक्शन है, हम ये सारा कुछ कनेक्ट करेंगे एंड पे जब आप पूरी पोइम पढ़ लेंगे। अब आगे देखिए पोइट कहते हैं, and round about the keel with faces pale, dark faces pale against that rosy flame, the mild eyed melancholy lotus eaters came. अब देखिए यहाँ से पहले तक सिर्फ लैंड की डिस्क्रिप्शन थी कि लैंड कैसी है, ठीक है, वहाँ पे क्या क्या है। अब यहाँ पे लैंड के जो इनहेबिटेंट्स हैं, इनहेबिटेंट्स कौन हैं, lotos eaters, ठीक है। अब उनकी डिस्क्रिप्शन आ गई कि वो जो कील कहते हैं जो बोट का एक पार्ट होता है, ठीक है। अब ये पिक्चर आप यहाँ पे देखें, ये जो जहाँ पे कर्सर मैंने रखा हुआ है वो जो पार्ट है, ठीक है, जो under the surface of water होता है उसको हम बोलते हैं कील। तो ओडिसियस और उसके जो कंपेनियंस हैं उन्होंने बोट को टर्न किया होगा तो उनको वहाँ से lotos eaters आते हुए दिखाई दिए। तो यहाँ पे इससे पहले लैंड की डिस्क्रिप्शन थी, यहाँ पे अब lotos eaters की डिस्क्रिप्शन है कि वो किस तरह के थे। Dark faces pale against that rosy flame, कि उनके जो फेसेस थे वो डार्क थे। यहाँ पे पोइट ने डार्क जो वर्ड है वो किसी नेगेटिव वे में यूज़ नहीं किया। उनके फेसेस डार्क क्यों लग रहे थे? क्योंकि वो उनके पीछे जो था सनसेट था, सनसेट की वजह से उनके जो फेसेस थे वो डार्क नज़र आ रहे थे। जैसे कि हमने माउंटेंस का इमेज पढ़ा था, मैं आपको अभी एक इमेज दिखाती हूँ। ये देखें, इस तरह से कुछ फेसेस उनके लग रहे थे, डार्क फेसेस थे क्योंकि they had sun behind them, that's why their faces were not lit with light, ठीक है। इसके बाद पोइट उनकी आइज़ के बारे में बताता है कि माइल्ड आइड थी। माइल्ड आइड मतलब हाफ ओपन हाफ शट, यानी कि जब आप बहुत गहरी नींद में होते हैं तो आपकी आइज़ कैसे होती हैं कि ना तो वो खुली होती है ना तो वो बंद होती है, थोड़ी सी खुली होती हैं थोड़ी सी बंद होती हैं, ठीक है। इस तरह से वो lotos eaters थे। मेलनकली, मेलनकली मतलब होता है जब उनके लाइटली एक्सप्रेशंस नहीं थे फेसेस पे, ठीक है, यानी कि ना तो वो सैड नज़र आ रहे थे ना तो वो हैप्पी नज़र आ रहे थे, बल्कि मेलनकली नज़र आ रहे थे, ठीक है। अब ये lotos eaters कौन हैं और ये क्या करेंगे इनके साथ, हम ये देखेंगे नेक्स्ट स्टैंजा में। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस पूरी पोइम को जो मेरे साथ पढ़ रहे हैं इसको बिल्कुल एक छोटी सी सिंपल सी स्टोरी की फॉर्म में लेकर चलें, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, आगे जाके बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। अब नेक्स्ट स्टैंजा है हमारे पास, branches they bore of that enchanted stem laden with flower and fruit, whereof they gave to each, but whoso did receive of them and taste, to him the gushing of the wave far, far away did seem to moan and rave on alien shores. अब ये जो एन्चेंटेड स्टेम है ये है लोटस फ्लावर्स, ठीक है। लोटस फ्लावर जो lotos eaters हैं वो लोटस फ्लावर्स लेकर आते हैं और ओडिसियस और उसके जो कंपेनियंस हैं उनको देते हैं, और जो भी वो लोटस फ्लावर को खाता है उसको टेस्ट करता है तो क्या होता है, गशिंग का मतलब होता है टर्मोइल ऑफ द सी। जब पानी अपनी पूरी एनर्जी के साथ मूव करता है तो उसकी आवाज़ को गशिंग कहते हैं, यानी कि फुल ऑफ लाइफ, ऐसी आवाज़, ठीक है। जब सी का एक टर्मोइल होता है उसकी जो आवाज़ होती है वो उनको दूर से आती हुई सुनाई देती है, मॉर्निंग करते हुए, वेविंग करते हुए।
इनको सुनाई देते जैसे दूर से कोई रो रहा हो, मौन कर रहा हो। ऑन एलियन शोर्स मतलब दूर दराज के, वो नहीं जिस पे वो खड़े थे, बल्कि उन्हें लग रहा था कि जैसे ये कोई दूर की कोई चीज़ है, हमारा इससे कोई भी ताल्लुक नहीं है, ठीक है। And if his fellow spake, his voice was thin as voices from the grave, and deep asleep he seemed, yet all awake, and music in his ears his beating heart did make. अब यहाँ पे पोइट बताते हैं कि अगर इनके फेलोज में से कोई भी बोलता है, स्पेक मतलब स्पोक, ये जो ओल्ड इंग्लिश वाले स्पेलिंग्स यहाँ पे लिखे हुए हैं तो आपने इसको स्पोक पढ़ना है। तो कोई भी बोलते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि ये जो वॉइसेस हैं ये किसी ग्रेव से आ रही हैं, यानी कि बहुत ही बहुत ही कम सुनाई देती हैं उनको आवाज़ें, ठीक है। और क्यों ऐसा क्यों हो रहा था? क्योंकि they were under the spell of some intoxication, ठीक है। They were half asleep and half awake. ऐसा फील हो रहा था जैसे वो गहरी नींद में जा चुके हों, लेकिन फिर भी वो सब जाग रहे थे। इसके अलावा वो बताते हैं पोइट कि म्यूज़िक, म्यूज़िक कौन सा, उनकी जो हार्ट बीट है उसका म्यूज़िक। आप सोचिए आपको अपनी हार्ट बीट कब सुनाई देती है? जब कंप्लीट साइलेंस हो, बहुत खामोशी हो, तब अपनी आप हार्ट बीट सुन सकते हैं। इस तरह से बहुत ज़्यादा खामोशी उनको महसूस हो रही थी और वो अपनी जो हार्ट बीट है उसका जो म्यूज़िक है वो अपने कानों में महसूस कर रहे थे। इन शॉर्ट पोइट हमें बताना चाह रहे हैं कि they could not जज where the sea is. इसी तरह से they could not listen to the gushing sound of waves and they could not listen who is speaking to them. और ये जितना भी एम्बियंस पोइट ने क्रिएट किया है हमें ये दिखाने के लिए कि लोटस फ्लावर का फ्रूट खाने के बाद वो सब कैसा फील कर रहे थे। अब हम अपने लास्ट स्टैंजा पे आ जाते हैं। They sat them down upon the yellow sand between the sun and moon upon the shore, and sweet it was to dream of fatherland, of child and wife and slave, but evermore. Most weary seemed the sea, weary the oar, weary the wandering fields of barren foam. Then someone said, we will return no more, and all at once they sang, our island home is far beyond the wave, we will no longer roam. अब इस लास्ट स्टैंजा में पोइट बताते हैं कि वो सब अपने आप को उस येलो सैंड पे बिठा देते हैं और उनको बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वो इंटॉक्सिकेशन में है तो वो ड्रीम्स वगैरह देख रहे हैं, तो उनको बहुत अच्छा लग रहा है कि वो अपने फादरलैंड के, अपने बच्चों के, अपनी बीवियों के, अपने ग़ुलामों के ड्रीम्स वगैरह देख रहे हैं, उनको अच्छा लग रहा है, ठीक है। लेकिन एवर मोर का मतलब पहले से ज़्यादा, most weary seemed the sea, sea जो है वो सिंबल है स्ट्रगल का, ठीक है, of moving on, of keeping the journey on and on. लेकिन यहाँ पर they were weary of the sea, ठीक है, वो अब थक चुके थे, उनको अब वेरी के आप रेपिटेशन देखें बहुत दफ़ा, weary the oar, weary the sea, weary the wandering fields. अब ये जो फील्ड्स है यहाँ पे, फील्ड्स का मतलब फील्ड्स नहीं है, फील्ड्स का मतलब है यहाँ पे सरफेस, यानी कि वो जो वाटर के सरफेस पे इधर उधर फिरते रहे हैं इतने दिनों तक, तो अब वो पहले से ज़्यादा वेरीनेस फील कर रहे हैं। उनमें से एक बंदा कहता है we will return no more, तो हम वापस अब नहीं जाएंगे। और फिर वो सब मिलकर कहते हैं our island home is far beyond the wave, We will no longer roam, कि जो हमारा जो होम है, जो फादरलैंड है, वो बहुत दूर है, ठीक है, और हम अब अब यहाँ पे दोबारा से घूमते फिरते नहीं रहेंगे कि हम अपने फादरलैंड की तरफ वापस जाएं, बल्कि हम यहीं पे रहेंगे। तो यहाँ पे उन्होंने डिसाइड कर लिया है कि वो अपनी जो जर्नी है उसको कैरी नहीं करेंगे, they will not return home. अब यहाँ पे they are rejecting the life of action, ठीक है, वो फेस वो हार्डशिप्स को फेस नहीं करना चाहते और वो यहीं पे इसी लैंग्विड एयर में बैठकर इस ड्रीमी आइलैंड पे लोटस फ्लावर्स को खाना चाहते हैं और ऐसे ही ड्रीम्स वगैरह देखना चाहते हैं और हाफ अस्लीप हाफ अवेक रहना चाहते हैं, ठीक है। अब ये तो होगी पूरी पोइम, लेकिन अब इस पोइम को लिखने का मकसद क्या था और जो मैंने आपको पैराडाइज़ के बारे में बताया था, पैराडाइज़ से इसका क्या लिंक है और जिस तरह से यहाँ पे लोटस फ्लावर्स हैं, इस तरह से आपको याद होगा कि एक और फॉरबिडन फ्रूट था जो कि पैराडाइज़ में था, जिसको खाने की वजह से एडम और ईव को पैराडाइज से निकाल दिया गया था। अब हम इन दोनों का जो कनेक्शन है उसको देखते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं पैराडाइज़ की, एडम एंड ईव की स्टोरी। सबको पता है कि वो बहुत ही languid, beautiful and dreamy existence थी उनकी पैराडाइज़ में। उनको मना किया था गॉड ने कि फॉरबिडन फ्रूट है, उसको आपने उसके पास नहीं जाना, उसको नहीं खाना। लेकिन एडम एंड ईव ने वो फ्रूट खा लिया। उसकी वजह से क्या हुआ कि उनको पनिशमेंट के तौर पे अर्थ पे भेज दिया गया, ठीक है। पैराडाइज़ में जब वो रह रहे थे उनके पास आ, कोई भी स्ट्रगल्स वगैरह नहीं थी, कोई भी हार्डशिप्स उनको फेस नहीं करनी पड़ती थी, कोई भी लेबर नहीं था। लेकिन जब उन्होंने वो फॉरबिडन फ्रूट खाया तो पनिशमेंट के तौर पे उनको अर्थ भेज दिया गया, जहाँ पे उनको एक ऐसी ज़िंदगी गुजारनी पड़ी जो कि जिसमें हार्डशिप्स भी थे, जिसमें स्ट्रगल्स भी थे और जो उनकी एग्जिस्टेंस थी बहुत ही टफ हो गई थी। That was a life of labour, ठीक है। तो एक फॉरबिडन फ्रूट की वजह से एडम एंड ईव की लाइफ बिल्कुल चेंज हो गई, ब्यूटीफुल ड्रीमी एग्जिस्टेंस थी उनकी, लेकिन उस फ्रूट को खाने के बाद उनको पनिशमेंट के तौर पे उनकी लाइफ में हार्डशिप्स और स्ट्रगल्स वगैरह को उनको फेस करना पड़ा। अब अगर हम इस पोइम में देखें तो पोइट ने जो ये जो आइलैंड दिखाई है, ये एक किस्म का हमें उन्होंने पैराडाइज़ की पिक्चर क्रिएट की है, ठीक है। दोबारा से यहाँ पे जो लोटस फ्लावर है वो एक्ट करता है as a reversal of Adam story, ठीक है। वो रिवर्स कर देते हैं लाइफ ऑफ सेलर्स। क्यों, कैसे कि जो सेलर्स थे उनकी जो लाइफ थी पहले वो हार्डशिप से भरी हुई थी, ठीक है। उनको काम करना पड़ता था, उनकी जो लाइफ थी वो आसान नहीं थी, हर तरह की हार्डशिप को उनको फेस करना पड़ता था। लेकिन लोटस फ्लावर को खाने के बाद उनकी पूरी की पूरी लाइफ चेंज हो गई, जैसे एडम एंड ईव की लाइफ चेंज हो गई उस फॉरबिडन फ्रूट को खाने की वजह से। अब इनकी लाइफ कैसे चेंज हुई कि पहले तो इनकी लाइफ में लेबर था, हार्ड वर्क था, एक्शन था, ठीक है। लेकिन इसके बाद उन्होंने क्या एक्सपीरियंस किया, बहुत ही ब्यूटीफुल और लैंग्वेज एग्जिस्टेंस को एक्सपीरियंस किया। इसके बाद उनके दिल में कोई डिज़ायर नहीं रही कि वो इस लाइफ को अडॉप्ट करें जो वो पहले गुजार रहे थे, यानी कि life of labour, life of action, ठीक है। तो वो डिसाइड करते हैं कि अब वो घर वापस नहीं जाएंगे, इसी छोटी सी पैराडाइज़ में रहेंगे जहाँ पे टाइमलेसनेस है, जहाँ पे वो ड्रीम्स देख सकते हैं, जहाँ पे वो जो चीज़ चाहे खा सकते हैं और ख़ुशी से अपनी ज़िंदगी को गुजार सकते हैं without any hard work. In short ये जो पोइम है it's a kind of poetic wish for reversing the Adam story. Poet के दिल में ये विश है कि काश के हम पैराडाइज से ना निकाले जाते और हमें ये हार्डशिप वाली, लेबर वाली लाइफ ना गुजारनी पड़ती, कि किसी तरह से हमें वो अपनी पैराडाइज वापस मिल जाए जो हमसे छिन चुकी है। इसी के साथ हमारी वीडियो हो जाती है ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और ये पोइम अच्छे से समझ आ गई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।